आप देख रहे हैं MPCG Express News अगर आप हमारी खवरें YouTube पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और Facebook पेज पर देख रहे हैं तो लाइक करें बक्सवाहा में दर्दना सड़क हाथसे में घायल हुए युवक्त की अस्पताल में इलास के दौरान मौत छतरपुर दमू हाईवे बक्सवाहा के इंडियन ओयल पैट्रोल पंप वा अपना ढ़ावा के समीफ हाल ही में एक वाइक ट्रक की चपेट में आ गई थी जिसके दौ दौरान बाइक सवार युवक्त कडोरी प्रजापती गंभीर हालत में घायल हो गया था जिसे ततकाल उस समय इलास के लिए सामुदायक स्वास्त के अंद में भरती कराया गया तथा हालत गंभीर होने पर जिला चिकिस सालय दम हो रिफर कर दिया गया जहां से उसे उपचा बक्सवा तहसील की पंचायतों में आईसमान कार्ड की द्रात्री सिविर का आईजन बक्सवा जनबत अंतरगत 770 आईसमान कार्ड बने वहीं SDM राहुल सिलारिया ने जानकारी देते हुए बताया कि आईसमान कार्ड बनवाने के लिए भी लोगों को प्रेरित करें नेरध उपारजन के अंद्रों पर बैठे रहे कर्मचारी नहीं पहुचे किसान पहले दिन किसानों ने नहीं किया चना एवं गैहूं का उपारजन सासन की निदे सनुसार आज सरकारी समीतियों पर किसानों के चना वगैहूं का उपारजन खरीदी शुरू की जानी थी जिसको लेकर प्रिसासन की द्वारा संपूर्ट तैयारियां कर ली गई थी लेकिन खरीदी केंदर सुनसान दिखे पहले दिन बक्सवा खरीदी केंदर पर किसानों के ना पहुचने पर खरीदी केंदर से किसानों ने समपर्क किया गया इवं उनको फॉन पर मैसेज भेजी गए बाजना में कुए में फसी गाय को बड़ी मसक्कत के बाद सुरक्षित निकाला बुजुर्ग महिला की सूजबूस से बची गाय की जान बाजना छेत्र के नजदीक एक खेत में बने कुए में एक गाय फस गई तभी पास से बकरी चराने निकलीग ललाबाई ने देखा तो गाय की जान बचाने के लिए प्रयास किया ततकाल ललाबाई ने इस्थानिय लड़के छोटू, अंकित, दिलीप, सूरज, दिनेश, नीरज, राम, बिसाल बाभारत की मदद से गाय को कुए से सुरक्षित बाहर निकाला और उसकी जान बचाई बुजुर्ग ललाबाई के मताबिक गाय बड़ी देर से कुए में फसी हुई थी तथा उसे समय पर बाहन निकाले जाने पर उसकी जान भी जा सकती थी मरदियोरा सहकारी शमीती में उपारजन केंदर का हुआ सुभारंब आज संपन हुआ जिस दोरान समीती प्रवंदक धनीराम पटेरिया एवं सेल्समेन शरूप आदिवासी कंपूटर आफरेटर संदीप पटेरिया एवं पत्रकार मनी सलोधी सहत अन्य लोग उपस्थित रहे सेल्समेन शरूप आदिवासी ने बताया कि यहाँ पर किशान भाईयों के लिए पीने के पानी की विवस्था एवं बैठने के लिए परियाप्त विवस्था तथा गैहूं मेंसे कचरा रिकालने के लिए छेनने की विवस्था भी की गई है तथा जानकारी देते हुए शमीति प्रवंदक धनीराम पटेरिया ने बताया कि हर दिन 10-12 लोगों के मोबाइल पर SMS आएंगे तभी बहे लोग अपने अपने उपज फसल गया हूँ लेकर सोसाइटी में भरने के लिए आ सकते हैं